सो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का यूपी की टॉप 20 न्यूज में। चलिए जानते हैं उत्तर प्रदेश और देश दुनिया की कुछ खास खबरें। सबसे पहली बड़ी खबर तो ये है कि योगी को जान से मारने की धमकी मिली है। फिलहाल आपको बता दें, यूपी बोर्ड का रिजल्ट दसवीं बारहवीं का आ गया है और ऐसे में जो लोग यूपी बोर्ड की दसवीं बारहवीं की परीक्षा में पास हुए हैं, योगी सरकार की तरफ से फ्री टैबलेट स्मार्टफोन मिलेगा। और जो सबसे ज्यादा मार्क्स पाया है, जो टॉप श्रेणी में आता है, जो अव्वल है, उनको सरकार की तरफ से बड़ी सुविधा मिल रही है। अच्छा, गली गली में जो कबाड़ी वाले होते हैं वो अब कबाड़ नहीं चावल आपका खरीद रहे हैं। क्या इसका कारण है, ये जानते हैं। और पीएम किसान की चौदहवीं किस्त आपको कब मिलेगी इसके बारे में जानेंगे। 35 लाख युवाओं को टैबलेट, स्मार्टफोन और लैपटॉप मिलने वाला है। हर एक अपडेट आपके लिए है और चुनावी आगाज को लेकर भी यूपी सरकार क्या कही है इसके बारे में जानेंगे। इस वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सो बात करें पहले खबर की तो योगी को जान से मारने की धमकी मिली है। डायल 112 पर आया है मैसेज। मैसेज में कहा गया यूपी के सीएम को जल्द मार दूंगा। दरअसल उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ को जान से मारने की धमकी मिली है। डायल 112 पर एक मैसेज द्वारा यह धमकी दी गई जिसमें लिखा है मार दूंगा। अपराधी ने डायल 112 पर मैसेज करके सीएम योगी को जान से मारने की धमकी भेजी है। इस मामले में पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। इससे पहले योगी आदित्यनाथ को बीते साल अप्रैल में भी इसी प्रकार से जान से मारने की धमकी मिली थी। सो दोस्तों, राशन की बात कर ले तो इस बार राशन कब मिलेगा, यानी मई महीने में राशन आपको कब से दिया जाएगा, क्योंकि अप्रैल महीने का राशन मिल चुका है। अब आपको अप्रैल महीने का राशन नहीं मिलेगा, अब मई महीने का राशन आपको मई महीने में दिया जाएगा। इस मई महीने में आपको कई सारी सुविधाएं दी जा सकती हैं। सबसे पहले तो जान लीजिए, मई महीने में गेहूं के कोटे को बढ़ाया जा सकता है। मई महीने में आपको राशन में कई सारी सुविधा ये भी दी जा सकती है कि आपको चीनी भी दिया जा सकता है। हालांकि अंत्योदय कार्ड धारकों को केवल लाभ मिलेगा। पाँच मई से राशन वितरण शुरू हो जाएगा जो कि लगभग 20 से 24 मई तक चलेगा। इस बार भी राशन में आपको बता दें तो चावल कम दिया जा सकता है। और खबर यह भी सामने आ रही है कि जो कोई भी फ्री का राशन उठाता है कोटेदार की दुकान से, अगर राशन को बेचता है तो उसके ऊपर कार्रवाई होगी और उसका राशन कार्ड रद्द होगा। सो दोस्तों, यूपी बोर्ड में सफल स्टूडेंट को सीएम योगी ने बधाई दी है। टॉपर्स को सरकार देगी बड़ा तोहफा। आपको बता दें, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा में शीर्ष 10 स्थान प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को प्रदेश सरकार द्वारा सम्मानित किया जाएगा। और सम्मान में क्या मिलेगा इसको तो जानेंगे ही। साथ ही आपको बता दें, यूपी बोर्ड के जो भी छात्र, चाहे वो दसवीं को हो या बारहवीं को हो, अगर वो पास हुए हैं तो उनको सरकार की तरफ से टैबलेट स्मार्टफोन मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, टाइटल में भी लिखा है, यूपी बोर्ड में सफल स्टूडेंट को सीएम योगी ने दी है बधाई और टॉपर्स को सरकार देगी बड़ा तोहफा। वही दोस्तों, यूपी बोर्ड टॉपर लिस्ट जान लीजिए, क्योंकि दसवीं में प्रियांशी और बारहवीं में शुभ ने मारी है बाजी। मिलिए यूपी बोर्ड के टॉपर से। जी हाँ दोस्तों, आप ये दो बच्चों को देख रहे हैं जो दसवीं बारहवीं में टॉप किए हैं। यूपी बोर्ड ने दसवीं बारहवीं के रिजल्ट मंगलवार दोपहर जारी कर दिए थे। इस बार यूपी बोर्ड के स्कूल की परीक्षा में कुल नवासी फीसदी स्टूडेंट पास हुए हैं और इनमें से छात्रों का परसेंटेज छियासी फीसदी का है और वहीं छात्राओं का कुल परसेंटेज तिरानबे परसेंट का है। इस साल इंटरमीडिएट की परीक्षा में पचहत्तर परसेंट पास हुए हैं बच्चे, जिसमें बालक उनहत्तर परसेंट है और लड़कियां जो है वो तिरासी फीसदी हैं। लेकिन इस बार बारहवीं की परीक्षा में जो छात्र हैं उनके परसेंटेज काफी कम आए हैं। हालांकि इन टॉप टेन लोगों को सरकार की तरफ से सुविधा मिलेगी। सीतापुर की प्रियांशी सोनी ने इस परीक्षा में टॉप किया है। प्रियांशी को 600 में से 590 अंक मिले हैं।
सो दोस्तों, जिस प्रकार से गली गली में कबाड़ी घूमते हैं कबाड़ खरीदने के लिए, अब उसी प्रकार से गली गली में घूम रहे हैं फेरी वाले। जी हाँ दोस्तों, राशन का सस्ता चावल दे दो और बदले में पैसे ले लो, ऐसा इन लोगों का कहना है। दरअसल दोस्तों, आपसे सस्ते में राशन ले लेते हैं और आपका राशन ले जाकर महंगे दामों में बेचते हैं। वैसे तो आपको सरकारी राशन अगर मिल रहा है तो उसको आप बिल्कुल भी ना बेचे, क्योंकि सरकार आपकी सुविधा के लिए, आपके गरीबी के कारण आपको खाने के लिए दे रही है, बिल्कुल फ्री दे रही है। तो अब दोस्तों, कबाड़ के लिए गली गली मंडराने वाले कबाड़ियों को अब ज्यादा चोखा धंधा मिल गया है, यानी कबाड़ से ज्यादा अब राशन के चावल पर इन फेरी वालों की नजर रहती है। जोर से आवाज लगाते हैं कबाड़ी, फिर दरवाजे पर फुसफुसाते हैं राशन वाला चावल दे दो। छोटी बस्ती मोहल्लों के बासिंदे भी इनके इंतजार में रहते हैं और इशारों में ही सस्ते चावल देकर रकम ले लेते हैं। यही नहीं, राशन डिपो और अड़हतियों के जरिए भी सस्ते चावल के बदले रकम या जरूरत के सामान की अदला बदली जोरों पर है। यानी अगर आप एक राशन कार्ड धारक हैं और अगर इन कबाड़ियों को या फिर किसी राशन की दुकान पर जाकर आप राशन जो कोटेदारों से मिल रहा है, सरकार की तरफ से फ्री मिल रहा है, उसको जाके बेच रहे हैं तो आपका राशन कार्ड रद्द हो जाएगा अगर आप पकड़े गए तो। यानी मार्केट में अगर आप सरकारी राशन के गल्ले के राशन को बेचते हैं, चाहे कोटेदार हो या राशन कार्ड हो, दोनों के लाइसेंस रद्द होंगे। राशन के चावल का यह खेल करोड़ों रुपए महीने का है। लोगों को मुफ्त में मिल रही सरकारी चावल किराने की दुकानों और साप्ताहिक मंडियों में बिक रहा है। वही दोस्तों, आपको बता दें चौदहवीं किस्त के लिए आपका इंतजार समाप्त होने वाला है, क्योंकि सरकार इस दिन जारी करेगी चौदहवीं किस्त पीएम किसान निधि की, यानी आपको मई महीने में दो हजार रुपए खाते में मिलेगा। लाभ पाने के लिए आपको यह काम करना होगा। आज भी देश में कई किसान कर्ज का सहारा लेकर खेती कर रहे हैं, आपको तो पता ही होगा। और भारत सरकार ने तेरह किस्त दी है जिसमें दो दो हजार रुपए मिलता है और कई सारे किसान ऐसे थे जिनको दो हजार रुपए तेरहवीं किस्त या बारहवीं किस्त का नहीं मिला। लेकिन दोस्तों, अब आपको बारहवीं और तेरहवीं किस्त का पैसा नहीं मिला तो आप निराश ना हो, क्योंकि चौदहवीं किस्त के लिए अभी से ही आप ई केवाईसी करा लें, क्योंकि सरकार की तरफ से नए तरीके से पैसों को ट्रांसफर करने की सुविधा दी जा रही है। ऐसे में कई किसानों का इंतजार अब समाप्त होगा। फिलहाल चौदहवीं किस्त के लिए अभी सरकार की तरफ से कोई निश्चित डेट का ऐलान नहीं हुआ, लेकिन मीडिया रिपोर्ट की मान ले तो आपको चौदहवीं किस्त का पैसा ट्रांसफर करेगी, करोड़ों किसानों के खाते में पैसा ट्रांसफर होगा। आपको पता ही होगा कि मीडिया रिपोर्ट में लगातार ये खबरें आ रही थी कि 27 अप्रैल से पहले यूपी बोर्ड का रिजल्ट आ जाएगा और 25 अप्रैल को रिजल्ट आ भी गया। तो ऐसे में मई महीने में आपको 14 किस्त मिलेगी। सो दोस्तों, यूपी में 35 लाख युवाओं को जल्द बांटे जाएंगे टैबलेट और स्मार्टफोन। योगी कैबिनेट ने लगा दी है मुहर। आपको बता दें दसवीं बारहवीं में पास होने वाले छात्रों को सरकार फ्री टैबलेट स्मार्टफोन देगी। हालांकि आपको बता दें बारहवीं में पास होने के बाद आपको ग्रेजुएशन में एडमिशन कराना होगा, यानी बीए बीकॉम बीएससी करने वाले छात्रों को ही टैबलेट स्मार्टफोन मिलेगा। पैंतीस लाख छात्रों को इस बार टैबलेट स्मार्टफोन मिलने वाला है। हालांकि यूपी सरकार ने प्रदेश में 10 लाख टैबलेट पीसी और 25 लाख स्मार्टफोन खरीदने की मंजूरी दी है। यानी ज्यादातर स्टूडेंट को सिर्फ स्मार्टफोन ही मिलने वाला है, क्योंकि 10 लाख टैबलेट केवल ग्रेजुएशन में जो बी फार्मा या फिर कोई मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं उन्हीं लोगों को मिलेगा और 25 लाख लोगों को स्मार्टफोन मिलेगा। हालांकि टेक्निकल की पढ़ाई करने वाले छात्रों को भी टैबलेट दिया जाएगा। तो अगर आप बारहवीं पास करने के बाद बीए कर रहे हैं या बीकॉम कर रहे हैं तो आपको स्मार्टफोन दिया जाएगा।
वहीं राजस्थान में पाँच सौ रुपए में Gas Cylinder मिलना शुरू हो चुका है। सौ यूनिट बिजली भी मुफ्त दी जा रही है और फूड पैकेट भी मुफ्त दिया जा रहा है। सीएम गहलोत का महंगाई राहत कैंप शुरू हो चुका है। जब दोस्तों राजस्थान में 100 यूनिट बिजली फूड पैकेट मुफ्त में दिया जा रहा है। इसके साथ ही बजट में की गई पाँच सौ रुपए की सिलेंडर भी लोगों को आज से ही मिलना शुरू हो गया है। बस इसके लिए आपको बीपीएल या फिर उज्ज्वला योजना में लाभार्थी होना जरूरी है। सबसे जरूरी बात यह है कि महंगाई राहत कैंप में यह लाभ आपको पंजीकरण के दौरान मिलेगा, यानी सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, उसके बाद आप सौ यूनिट की बिजली फ्री पाएंगे और साथ ही आपको बता दें मुफ्त में आपको फूड पैकेट भी मिलेगा। इस फूड पैकेट में आपको एक किलो चना दाल मिलेगी। साथ ही आपको बता दें कई सारी और सुविधा भी है, जिसमें एक किलो खाद्य तेल भी मिल रहा है। वही दोस्तों आरबीआई ने बड़ी राहत दी है। आरबीआई की बड़ी कार्रवाई है, चार बैंकों पर लगाया है चौवालीस लाख रुपए का जुर्माना। जानिए आपका इस बैंक में पैसा तो नहीं है। दरअसल दोस्तों आपको बता दें रिजर्व बैंक ने कही है ये बात। बैंकों पर कार्रवाई पर जानकारी देते हुए आरबीआई ने कहा केंद्रीय बैंक का यह मकसद है कि बैंकों द्वारा रिजर्व बैंक के सभी नियमों का अनुपालन हो। इसके साथ ही बैंक का यह इरादा नहीं है कि हम बैंक और ग्राहकों के बीच किसी लेन देन में दखल करें। लेकिन आपको बता दें किन बैंकों पर कार्रवाई हुई है ये आपको जानना बेहद जरूरी है। जी दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक ने जिन कोऑपरेटिव बैंकों पर जुर्माना लगाया है वह bank Bombay mercantile cooperative bank है और इस बैंक में पूरे तेरह लाख रुपए का जुर्माना लगा है। वहीं जनता सहकारी बैंक और पुणे बैंक पर भी रिजर्व बैंक ने तेरह लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। साथ ही तमिलनाडु राज्य सर्वोच्च सहकारी बैंक में भी डीईएएफ के फंड ट्रांसफर समय पर नहीं हो सके, इस वजह से इस बैंक पर भी जुर्माना लगा है। वही दोस्तों सीएम योगी ने किया चुनावी आगाज, बोले अब यूपी नहीं है किसी की बपौती, कहीं कर्फ्यू नहीं लगता। यूपी में निकाय चुनाव होने वाले हैं और सीएम योगी ने आज सहारनपुर में चुनावी आगाज कर दिया। आपको बता दें योगी ने माफिया और गुंडों को सख्त हिदायत देते हुए कहा यूपी किसी की बपौती नहीं है। आपको बता दें सीएम योगी आदित्यनाथ ने सहारनपुर में निकाय चुनाव में ये बात कही। योगी ने माफिया और अपराधियों को सख्त हिदायत देते हुए कहा अब सहारनपुर में तो क्या उत्तर प्रदेश में भी कहीं कर्फ्यू नहीं लगता। अब तो कांवड़ यात्रा निकलती है, ये कांवड़ यात्रा उत्तर प्रदेश की पहचान बन चुकी है। पहले नौजवानों पर झूठे मुकदमे होते थे, लेकिन अब झूठा मुकदमा कोई नहीं कर सकता। वही दोस्तों यूपी निकाय चुनाव 2023 को लेकर एक बड़ा अपडेट ये है कि योगी के मंत्री बोले अतीक के हत्यारों को देंगे कड़ी सजा, हत्या को चुनाव से जोड़ना गलत है। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार में पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री जयवीर सिंह का कहना है कि जनता को सुरक्षा देना और उसके कल्याण के लिए कार्य करना, इसी मुद्दे पर हम 2014 से चुनाव लड़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश की जनता ने हमारी बात का भरोसा किया है और हम उनकी उम्मीदों पर खरे उतर रहे हैं। यही कारण है कि 2014, 2017, 2019 और 2022 में लगातार भाजपा को सफलता मिल रही है। और उन्होंने ये भी बयान दिया कि अतीक के हत्यारों को देंगे कड़ी सजा। वही दोस्तों यूपी बोर्ड की टॉपर प्रियांशी सोनी के बारे में थोड़ा जान लीजिए, क्योंकि 9 साल में उठ गया था पिता का साया, भाई ने उसको पढ़ाया है और आज वह यूपी की टॉपर है। उत्तर प्रदेश के बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट जारी हो गया है और यूपी बोर्ड की दसवीं की परीक्षा में सीतापुर की प्रियांशी सोनी ने अपनी प्रतिभा का जलवा प्रदेश स्तर पर दिखाया है। प्रियांशी ने यूपी बोर्ड की दसवीं परीक्षा में टॉपर बनने के बाद कहा, इसी प्रकार के रिजल्ट की उम्मीद थी, हमारी उम्मीद पूरी हुई है। प्रियांशी सोनी ने सीतापुर के सीता बाल विद्या मंदिर इंटर कॉलेज महमूदाबाद से दसवीं की पढ़ाई की। पिता की मौत के बाद भाई ने कभी उनकी कमी महसूस नहीं होने दी। आज वह यूपी बोर्ड की टॉपर बनकर उस भाई के सिर को गर्व से ऊंचा कर दिया है।
वहीं मध्य प्रदेश से भी एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसमें कूनों से चीतों को हटाने के लिए केंद्र सरकार को लिखा गया है पत्र। उदय की पीएम रिपोर्ट से बड़ा खुलासा हुआ है। मध्य प्रदेश के कूनो में दो चीतों की मौत के बाद वन विभाग में हड़कंप मचा है। वहीं कूनो से कुछ चीतों को शिफ्ट करने की मांग मध्य प्रदेश वन विभाग ने की है। इस संबंध में केंद्र सरकार को पत्र भी लिखा गया है। इधर पीएम रिपोर्ट में चीते की मौत का कारण कार्डियक अरेस्ट बताया जा रहा है। वही दोस्तों, तेज हो गया है पहलवानों का प्रदर्शन। जी हां, सपोर्ट में आए पूर्व केंद्रीय मंत्री कपिल सिब्बल बोले, इंसाफ के सिपाही आपके साथ हैं। धरने पर बैठे पहलवान लगातार भारतीय कुश्ती महासंघ यानी डब्ल्यूएफआई के प्रमुख को लेकर बड़े बड़े खुलासे कर रहे हैं। इस बार पहलवानों ने राजनेताओं को भी खुला स्वागत किया है। वहीं लखनऊ के चारबाग का होटल माया होगा कुर्क। जी हां दोस्तों, कारण जान लीजिए, चारबाग के होटल माया को पुलिस अब कुर्क करेगी। इसका आदेश सोमवार को पुलिस कमिश्नर कार्यालय से जारी कर दिया गया है। होटल में एक मार्च को हुए सेक्स रैकेट के खुलासे में सात युवतियां व पांच युवक दबोचे गए थे। सो दोस्तों, ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। ऐसी जानकारी अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए अपडेट में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।